इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने मोबाइल के रेड्मी के डाइलर पेड के टून को अगर आपका बंद हो गया है तो आप उसे कैसे आउन करेंगे कैसे चालू करेंगे तो इस वीडियो को आप सुरू से लाश्टक देखते रहें तो आपको क्या करना है कि झाओ को चलियाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद आपको प्रणा है साववन एंड यहां कलिक करना है और सबसे नीचे चले जाना है यहां पर आपको दिखाई देगा additional setting तो इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे इस पर आपको क्लिक करेंगे तो सबसे उपर आपको दिखाई देगा dial pad tones तो इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करके back हो जाना है और इसके बाद आपका dialer pad का tone फुलाई और लेखर करें डॉट है तो इसे चालू करने का य कुरोसेस गाइस तो उम्हाइब करता हूं कि ये विडियो आपको अच्छा लगा है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें तो गैज फिर मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए गाइज बाबा टेख केर